हेलो बच्चों मैं आज जो है आपके सामने फिर जनल ऑगनिक केमिस्ट के साथ पर बात कर निकले आया हूं आपको यह बात समझ में आएगी एक वा सो इसने पर इसमाने में को समझना पड़ेगा जैसा कि मैं ने बदाया था रेक्शन मेकनिजब के अपने स्च्ट होते हैं पहले इसमें मीडियम डालते हैं व्चों में प्रिविजियू में तो उसके बात क्या होता है कि हम उसमें करके कभी-कभी फाइल प्रोड़क्ट बलाता हैं सिकेंड कंडिशन में क्या नदर आएगा आपको कि सम् रियेक्शन कहीं नदर आएगे आपको जहां पे रियेजिंट सिर्फ खुद ही इंटरिमिडिट बन जाते हैं तो दोनों पॉसिबिलिटीज है कि रियेजिंट क्या करे अधरन की तब अधरन के दगर के उसके पास यॉब और पकोण के पास प्रदिशन के पास आइलेक्ट्रों की क्राइजिस होगी जिसके पास पॉसिट चाल पयाएगा मतलब लिस दैंट लिस दैंक एटंट वाश्यन देंट नजाराए कि इस आपको यह नजर आएगा इसके पास आठ से कम एलेक्ट्रों पर देंगे, हैडियों के पास आप पाएंगे 5 एलेक्ट्रों होते हैं, अगर आपके 8 वालते बटी है, 7 एलेक्ट्रों मिलेंगे आपको, 20 प्लास चार प्रेजिक, that is all awkward एलेक्ट्रोपाइल कहलाते हैं, important बात है कि साहे positive चार दिखा जोते हैं, वो एलेक्ट्रोपाइल नहीं होते हैं, जैसे आप sodium plus, potassium plus, calcium 2 plus, ammonium 2 plus, इन सब में किया है कि सब के octet complete है, complete octet को कभी भी हम करते ही एलेक्ट्रोपाइल नहीं कहते हैं, not electrophile, कभी एलेक्ट्रोपाइल नहीं कहते हैं, second type ये थे, कि charge बाले बताये मैंने आपको, अगला neutral है एलेक्ट्रोपाइल होते हैं, वैसे species जिनके पास incomplete octet होता है, जिनके octet complete नहीं होते हैं, इनके पास electron 8 से कम हो, इसमें charges नहीं होते हैं, For example, BS3, B2S6, BCL3, सब के पास आप पाएंगे 6 electrons मिलेंगे, BST के पास 6, इनके पास भी 6, इनके पास भी 6 हो, आप रोमोस में 8 से कम electron होगा, इनके पास भी 6 electron, इनके पास 6 electron है, तो वो octet पूरा करने के electron accept करना जाते, तो आप ऐसा भी कैसेखते हैं कि all Lewis acid is electrified, जो भी electron के acceptor होंगे दिसा आप को electrified करना जाते हैं, next condition कहता है कि अधर किसी के पास expand करने के chances हैं, वो अपने orbital को मेंदेव electron को jump करा कि D orbital में पहुचा सकते हैं, इस वापी के साथ D में जा सकते हैं, खासका third period के जो element नज़र आएंगे आपको, जैसे phosphorus को देखिए, sulfur को देए गया, यह सब item कहा है कि यह D orbital का इस्तमाल कर सकते हैं, तो ऐसे condition में जहां expansion हो सकता है, वो electron अबरे D orbital में ले सकते हैं, वैसे condition में भी वो आपको electrified करने, यह थी basically आपको electrified के example और असकी पहचानत करने जरूरी है, इस तरह से आप electrified की पहचान, इस आप electrified की पहचान, इस आप electrified की पहचान, अगर आप second type के reagents की बात करेंगे, second one is called nucleophile, nucleo का मतलब तो नुक्लियस से निकला है, nucleus loving special, हम सब जानते हैं कि इटम के nucleus पे plus charge होता है, उसका interaction हमेशा negative charge की तरफ होगा, positive पे attraction चों करेंगा, मतलब self पे उस पे negative चाहर लिया, electron density उसके पास जाता होगी, all Lewis bases are called nucleophile, because हम जानते हैं कि Lewis bases are very good electron pair donor होते हैं, यतने भी derivative bond बना सकते हैं, coordinate covenant bond बना सकते हैं, electron pair donate कर सकते हैं, that is always in the criteria of nucleophile में हैं, पहला first type में अगर हम देखें, होगा है, second point is negatively charged space, H-, CS3-, NO2-, NO3-, F-, CL-, BR-, I-, Ns2-, इसके लावा, जहां भी किसी atom के पास negative charge present हो, electron pair होना चाहिए, donate करने के लिए, ऐसे condition में ये सब nucleophile के लाएंगे, तो ये negative charge spaces है, third type में इस इसकोड neutral nucleophile, यही Lewis base का का काम भी करते हैं, neutral का मतलब उनके उपर कोई charge नहीं होता है, पर ये खयाल रखिए, जो atom electron pair donor होगा, उसके पास octet complete हो जाता है, दूसरी बात बड़ी important किया है, यार रखिया, कभी भी, कोई atom एक वक्त में सिर्फ एक ही electron pair donate कर सकता, एक से ज़ादर donate नहीं कर सकता, जैसे आप यहाँ देखिए, H2 अपना एक electron pair donate कर सकता है, एथर अपना एक electron pair donate कर सकता है, ये एथर है आपका, methoxy methane है, ethanol है, इसका oxygen is act as a nucleophilic center, ammonia में से electron pair donate हो सकता है, R2 electron pair donate कर सकता है, तो electron pair donor जो है, वो आपको आसानी से nucleophile बन सकते है, तो इन पर कोई charge नहीं होता है, it is act as a neutral nucleophile, इवन कि आप R3N, it is also act as a nucleophile, तीन alkyl group पटायाज, ये tertiary है, आप देखें तो ये primary है, ये आपका secondary है, फिकास nitrogen से यहाँ दो alkyl group present है, nitrogen में एक alkyl group, nitrogen में तीन alkyl group present है, ये सब आपको neutral nucleophile category में आएगे, इससे मैं एक question दिखा है, यहाँ पर देखे, NS3OH लिखा हुआ है, पहचाना है किस पर Electrophile है या निक्रोफाइल है, यहाँ पर समझना होगा इस चीज़ को, यह NS3 प्लस अगर प्रेजेंट है, तो यहाँ पर देखे क्या यह Electrophile है, तो मैंने बताया था कि Electrophile होने के लिए condition क्या required है, यह Electrophile के पास यह NS3 प्लस कभी भी Electrophile का डिगरी में नहीं आता, इसका Octet Complete है, यहाँ पर NS3 में देखिए, फेले हम न पर गौर करते हैं, इसका Octet Complete है, तो यह कभी भी Electrophile नहीं बन सकता है, अब रहा सवाल Oxid है, तो इसका मतलब यह Electrophile हो सकता है, इसके पास एक Lone Bear है, NS3 Electrophile क्यों नहीं समझ गया आपने, यहाँ पर इसके पास और इट एलेक्ट्रों प्रज़न थे, यह Electrophile के लिए हमीशाद 8 से कम Electron होना चाहिए, यह 6 Electron होने चाहिए, तो उस Condition में यह Electrophile बन पाते हैं, यह नहीं बन पाते हैं, कभी सवाल पूछ देते हैं कि, H3O Plus क्या है, Electrophile है या निकलोफाइल है, तो रिज़न है जखिए, अगर आप H3O Plus पे गौर करें तो इस structure पर जाना पड़ेगा आपको, आप जानते हैं कि Water देखिए कैसे बनता है, ऐसे बनता है Water, Water ने अपना एक Electron पेर औरड़ी H Plus को दे चुका है, तभी यह बना H3O Plus, जब एक वक्त में एक एटम एक Electron पेर दे चुका है, जादा उसके अंतर जो पाई जाएगी वह Electrophilic Nature जादा होगा, निक्लोफिलिक निचर क्या होगा, आई होप आपको यह निक्लोफाइल, एलेक्ट्रोफाइल चीज़े क्लिर हो गई होगी, आगे इस तरह से मैं थी तरह ग्रेजुली थोड़ादा टॉपिक में लेक्ट्रोफाइल बसता जा रहा हूँ, ताकि आपको आसानी से बेसिक्स बाते हैं आप पहले समझें, उसके बाद हम थोड़ादा डिफर्ण डिफर्ण कॉंसेट पर आएंगे, के केमिस्ट्री के बाद डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे, थांक्यू.